BJP की सांसद डॉक्टर Sanghamitra Maurya हमारे साथ हैं। संघमित्रा जी, आपसे जो सबसे पहला सवाल है और आपकी मुस्कुराहट बता रही कि आप सवाल समझ रही हैं, सवाल ये है आपसे कि आप भारतीय जनता पार्टी में अभी आपकी भूमिका क्या है? ये सवाल मेरा जो है आपसे वो वही है जो लोग जानना चाह रहे हैं कि आपके पिताजी जितना मुखर विरोध करते हैं, आप उनकी बेटी हैं, आपकी राजनीति जो है उसकी कहीं ना कहीं उसकी जड़ में पिताजी का मार्गदर्शन है, लेकिन आज आप BJP में खुद को कहां पाती हैं पिताजी के इस विरोध को देखते हुए?
देखिए, मुस्कुराहट पर सवाल का हमसे कोई ताल्लुक नहीं था, क्योंकि मुस्कुराहट तो इसलिए थी कि हमें मुद्दा कुछ भी हो हमें घेरने का प्रयास किया जरूर जाता है, लेकिन आशीर्वाद है कि उस घेरे में हम फंस नहीं पाते हैं। और रही बात पार्टी की, तो मैं भाजपा में सांसद होने के साथ-साथ पार्टी में एक कार्यकर्ता के रूप में कार्य कर रही हूं और पार्टी में जो जिम्मेदारियां सबको मिल रही है वो जिम्मेदारी हमें भी मिल रही है और बाखूबी मैं उन जिम्मेदारियों का निर्वहन भी कर रही हूं और आगे भी करूंगी।
तो आज की तारीख में मैं जिन Sanghamitra Maurya से बात कर रहा हूं वो जिसे कहते हैं मन वचन कर्म, उससे BJP के साथ हैं।
आ, निश्चित तौर पर अगर कहीं पर किसी भी तरह का 0.1% भी कहीं संदेहात्मक हमारे अंदर होता, संदेह होता किसी तरह का इधर उधर का, तो निश्चित तौर पर हम कार्य करने को भी क्षेत्र में जब लगते हैं तो उसमें भी हम एक कदम पीछे करते, लेकिन हमारे कदमों में पीछे नहीं बल्कि हम लगातार अपने कदमों की रफ्तार को बढ़ा रहे हैं, क्योंकि 2024 नजदीक आ रहा है।
2024 में Sanghamitra Maurya एक बार फिर से बदायूं की सीट से
आ, सीट बदायूं होगी या नहीं होगी ये पार्टी का शीर्ष नेतृत्व तय करेगा, लेकिन Sanghamitra Maurya भाजपा में होंगी ये Sanghamitra Maurya तय करेंगे।
ये तय करेंगी या तय कर चुकी?
तय है, वो तय है, ये Sanghamitra Maurya तय करेंगी कि उन्हें भाजपा में ही रहना है।
2024 का चुनाव Sanghamitra Maurya भाजपा से ही लड़ेंगी, ये तय है।
ये हमने कहा ना, शीर्ष नेतृत्व तय करेगा कि चुनाव लड़ना है या नहीं लड़ना है, लेकिन Sanghamitra Maurya भाजपा में कार्यकर्ता की तरह रहेंगी।
एक आपने तस्वीर एकदम क्लियर कर दी, अब दूसरी पे आते हैं। ये जो Swami Prasad Maurya जी, आपके पिताजी, लगातार जो रामचरितमानस का जिक्र करते हैं, ये आप पे भी सवाल आता है कि Sanghamitra Maurya क्या सोचती है रामचरितमानस को लेकर के, क्या वाकई उसमें कुछ ऐसी चीजें हैं जिन पर एतराज होना चाहिए?
देखिए, हमें लगता है जहां से ये चीजें उत्पन्न हुई हों वहीं पर इन सवालों की चर्चा की जाए तो बेहतर होगा।
मैं इन सब चीजों से दूर हूं और उस विवाद में मैं किसी भी तरह से पढ़ना भी नहीं चाहती हूं, क्योंकि मैं एक ये वो समय है जो हम राष्ट्र को आगे बढ़ाने की बात कर रहे हैं और राष्ट्र के आगे बढ़ाने में किसी भी तरह का विवाद उत्पन्न हो ये हम नहीं
आप विवाद से बचना चाहती हैं, ठीक है, ये आपका विशेषाधिकार है, लेकिन रामचरितमानस के बारे में कुछ विचार होंगे वो तो व्यक्त कर सकती हैं आप। आप किस तरह, आपको लगता है कि हिंदुओं की आस्था का धर्म है, आपका यकीन है रामचरितमानस में Sanghamitra Maurya?
चाहते। देखिए, हर किसी की अपनी आस्था है, कौन कहां पर किस रूप में किस चीज में आस्था रख रहा है और किसी की आस्था को ठेस पहुंचाना ये हमारा या किसी का भी अधिकार नहीं है। हर कोई अपने श्रद्धा अनुसार आस्था रख भी सकता है और वो नास्तिक भी हो सकता है।
तो आस्था को ठेस नहीं पहुंचानी चाहिए, ये तो मानेगी ना?
बिल्कुल।
अब एक और, अब मैं BJP सांसद से सवाल कर रहा हूं इस समय, ये ज्ञानवापी को लेकर के Sanghamitra Maurya का क्या दृष्टिकोण है?
देखिए, ज्ञानवापी सही मायने में तो इस वक्त वो न्यायालय का विषय है और जब कोई विषय न्यायालय में पहुंच जाए तो उसमें हम तो बहुत छोटी चीज हैं, बड़े लोगों को भी उसमें हस्तक्षेप नहीं करना चाहिए। जो न्यायालय का निर्णय आएगा।
ये जो बात कही जाती है डॉक्टर संघमित्रा की, वहां पर ये जो BJP के कई नेता कहते हैं कि मस्जिद को तोड़ करके मंदिर का वहां निर्माण किया। योगी जी ने भी कह दिया कि उसके अंदर त्रिशूल है, आपने सुना होगा उनका बयान।
आ, बिल्कुल मैंने सुना है, आ, लेकिन मैंने आपको स्पष्ट किया कि मुद्दा न्यायालय में है, न्यायालय का जो निर्णय होगा वो सर्वमान्य होगा। पीछे भी आ, अगर हम चर्चा करें न्यायालय के निर्णय की तो राम मंदिर पे भी इतने लंबे समय से विवाद हो रहा था, लेकिन जब न्यायालय का निर्णय आया तो सब एकमत होकर के उसको स्वीकार किए, तो निश्चित तौर पे न्यायालय का निर्णय सर्वमान्य है।
आपने कहा न्यायालय निर्णय सर्वमान्य होगा। फिर मैं नाम ले रहा हूं आपके पिताजी का, Swami Prasad Maurya जी का। उन्होंने कहा कि बौद्ध मठ जो है ना वो मंदिर तोड़ करके बनाया गया, ये उनका ताजा बयान है।
अगर बयान है तो साक्ष्य भी होंगे और हमें लगता है कि इसकी भी चर्चा आप जा करके वहीं पर करें तो एक आपको जो भी बयान का कारण होगा वो निकल करके आएगा, क्योंकि उससे हमारा किसी भी तरह का कोई ताल्लुक नहीं है कि क्या तोड़ा गया क्या बनाया गया। आज वर्तमान की स्थिति हम कहते हैं कि हमें जातियां ही खत्म करनी चाहिए और हम तो कहते हैं जाति ही क्यों, जाति धर्म से उठ करके हम सबको मानवता का धर्म निभाना चाहिए। हम सब एक हैं।
आपका नाम, आपका नाम संघमित्रा है, वो रखा ही आपके पिताजी ने था बौद्ध धर्म की शिक्षाओं को, उस इतिहास को देखते हुए। तो डॉक्टर संघमित्रा को क्या लगता है, आपने कहा कि साक्ष्य होंगे तो ये तथ्य है, आपको लगता है कि ऐसा हुआ है कि मठ तोड़ करके मंदिर बनाया गया?
हमने, हम, आपने हमारी बात ही नहीं पूरी होने दी।
हमने कहा हमें लगता है हमें जातियों को ही नहीं बल्कि जाति धर्म से उठ करके हम सब मानव हैं, हर मानव एक समान है, इस पर अगर हम कार्य करें तो शायद हम राष्ट्र को और तेजी से आगे बढ़ा सकते हैं। जहां मानवता की भावना उत्पन्न हुई, हम कभी जाति में बट करके आपस में लड़ते हैं, कभी धर्म में बट करके आपस में लड़ते हैं। हमें इन दोनों से उभर करके राष्ट्र के लिए कार्य करना चाहिए।
आप जो बातें कह रही हैं, अगर यही बातें मैं Swami Prasad Maurya जी से जाके पूछूं, वो पचासी बनाम पंद्रह का भी सवाल उठाते हैं, वो जात के सवाल उठाते हैं, आप एक बड़ा फलक दे रही हैं, आप कह रही हैं इससे हटिए, तो आपके और उनके बयान में ये परस्पर विरोधाभास, आप उनकी बेटी हैं।
मैं क्यों कह रही हूं? क्योंकि कई बार जातियां हर तरह से आड़े आती हैं, कई बार बैकवर्ड होने का भी हमें नुकसान भुगतना पड़ता है, तो क्यों ना हम जातियों को पूरी तरह खत्म कर दें। जब हमारे सरनेम के आगे जाति होगी ही नहीं तो हम किस वर्ग से बिलोंग करते हैं वो समस्या भी खत्म होगी, और हो सकता है जिससे हम वंचित रह रहे हैं वो हम आने वाली पीढ़ियां हमारे उस चीज को प्राप्त कर सके।
ठीक है, अब मुझे आखिर में ये बता दीजिए कि पिताजी खुश हैं समाजवादी पार्टी में, Swami Prasad Maurya जी?
वह खुश हैं या नहीं ये तो समाजवादी पार्टी जाने और पिताजी जाने।
आपकी बात होती है उनसे?
हमारी बात होती है एक समाजवादी पार्टी के नेता के दायित्व को लेकर के नहीं, हमारी बात एक पिता से होती है। और परिवार में पार्टी नहीं होती है तो निश्चित तौर पर परिवार में हम सब खुश हैं, पार्टी में खुश हैं या नहीं ये हम नहीं कह सकते, हम भारतीय जनता पार्टी में खुश हैं ये हम कह सकते हैं।
एक आखिरी आखिरी फिर मैं लगा रहा हूं, आपकी पार्टी लगातार लोगों को जोड़ने की कवायद कर रही है, BJP लोगों को ला रही है, कई लोग शामिल हो रहे हैं, क्या पिताजी वापस आ सकते हैं? आप, आप कोशिश करेंगी? आप तो सांसद हैं पार्टी की, मैं तो पार्टी का सवाल कर रहा हूं आपसे।
निश्चित तौर पर अगर पार्टी ऐसा निर्देश करती है तो मैं कोशिश करूंगी पार्टी की द्वारा दिए गए निर्देशों को तो मैं शुरू से प्रयास करती हूं और आगे भी किसी भी दायित्व को अगर दिया जाता है तो उसके
आपको खुशी होगी अगर वो फिर से BJP में आ जाए तो?
कौन चाहेगा कि हम में दूरियां हो?
दूरियां हैं क्या अभी?
पारिवारिक नहीं लेकिन राजनीतिक दूरियां होने की वजह से निश्चित तौर पर समय समय पर पिताजी को भी तरह तरह के कटाक्ष हमारी वजह से सुनने पड़ते हैं और समय समय पर हमें भी पिताजी की वजह से सुनने पड़ते हैं, तो वो दूरियां खत्म होंगी।
ये आप चाहती हैं ये हो जाए?
निश्चित तौर पर हर कोई चाहेगा कि हम एक हों। और
तो आप प्रयास नहीं कर रही इस दिशा में, कुछ सिर्फ चाह ही रही है, कुछ कोशिश भी कर रही हैं आप? बातचीत तो उनसे होती होगी,
हमने कहा कि पार्टी का निर्देश होगा तब
तब करेंगी, अपनी ओर से पहल नहीं करेंगी।
अपनी ओर से क्या एक बेटी पिता से जब बात करती है, हम अक्सर बोलते हैं कि परिवार में राजनीति नहीं होती है, और जहां पर परिवार में राजनीति शुरू होती है वहां परिवार नहीं परिवार बिखर जाता है। तो हम परिवार को जोड़े रखना चाहते हैं, इसलिए पारिवारिक में पारिवारिक समय में पारिवारिक चर्चा में राजनीतिक चर्चा को हम नहीं रखते हैं।
बहुत शुक्रिया डॉक्टर Sanghamitra Maurya, बहुत ही संभाल के जवाब दे रही हैं, किस किस गेंद पे बैटिंग करनी है, किस गेंद को छोड़ देना है, इन दोनों की <laughs> पूरी डॉक्टर Sanghamitra Maurya को समझ है। तो एक बड़ी बात उन्होंने कही है कि BJP के साथ हैं और अहम बात यह भी कही कि 2024 में BJP जो जिम्मेदारी देगी वो जिम्मेदारी लेने को तैयार है। कैमरामैन राजेश के साथ अभिषेक उपाध्याय, ABP news, दिल्ली।